Subscribe कीजिए digital indyan चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको मिले मेरे वीडियोस की अपडेट सबसे पहले।
दोस्तों क्या कमाल का साल रहा है ये स्मार्टफोन इंडस्ट्री के लिए, और अब देखते देखते हम इस साल के एंड पे बिल्कुल आ गए हैं। देखा जाए तो इस साल के अंदर इतने ज़्यादा स्मार्टफोन लॉन्च हुए कि अगर पिछले 10 साल से कंपैरिजन करूं तो शायद इस साल के अंदर सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं। और बड़ी बैटरी, ज़्यादा रैम, अगर परफॉर्मेंस की बात करूं, बेजललेस डिज़ाइन, क्या क्या मतलब कि चेंजेस आए हैं एंड में। तो अगर आईफोन 10 की अगर बात करूं तो टोटल फेस आईडी के साथ एक नई चीज़ निकल के आई और काफ़ी सारे फ़ोन्स ने उसको फॉलो भी करा। लेकिन क्योंकि अब हम बिल्कुल एंड में पहुंच चुके हैं साल के, तो बिल्कुल एक बनता है top 10 का। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को फटाफट, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो top 10 फोन जिन्होंने तहलका मचा दिया इस साल के अंदर। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों नंबर 10 पे जो फोन आएगा वो है Honor 8। और Honor 8 की अगर मैं बात करूं तो क्या कमाल का इसका लुक है। 5.2 इंच की इसकी फुल HD screen है, 4 GB की रैम इसमें आपको मिलेगी, 32 GB की स्टोरेज इसके अंदर आपको मिलेगी, जिसको आप 128 GB तक बढ़ा सकते हैं। ड्यूल कैमरा इसके अंदर आपको मिलता है 12 मेगापिक्सल प्लस 12 मेगापिक्सल का, और 8 मेगापिक्सल का इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है। दोनों ही लाजवाब इसकी फोटोग्राफी। 3000 mAh का इसके अंदर आपको बैटरी मिलने वाली है। किरिन का 950 का ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है और कमाल की परफॉर्मेंस के अंदर आपको मिलेगी। 29,900 रुपये का ये फ़ोन है, आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम इसके अंदर आने वाली नहीं है। अगर मैं सिर्फ एक कॉन की इसके अंदर बात करूँ तो वो है हाइब्रिड स्लॉट, जिसके अंदर आप या तो 2 सिम लगा सकते हैं या फिर उस एक सिम और उसके बाद आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। तो 2 सिम लगाने के बाद इसमें मेमोरी एक्सपेंड नहीं कर सकते हैं। लेकिन कमाल का ये फ़ोन है, डेफिनेटली आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा और ये top 10 के अंदर अपनी जगह बनाता है। दोस्तों अगर नंबर 9 की बात करूं तो इसके अंदर आता है Lenovo का P2। Lenovo का P2 के अंदर आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 625 का प्रोसेसर, जो भी ऑक्टा कोर है, 4 GB की रैम मिलेगी, 32 GB की स्टोरेज मिलेगी, उसको भी आप 128 GB तक बढ़ा सकते हैं। 5.5 इंच की फुल HD screen मिलती है, 1920 × 1080 PPI की। एड्रेनो का 506 GPU इसके अंदर मिलता है। 13 मेगापिक्सल का इसके अंदर आपको रियर कैमरा मिलेगा, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा। नैनो सिम आप इसके अंदर लगा सकते हैं। 5100 mAh की दमदार बैटरी इसके अंदर मिलती है। चलता फिरता पावर बैंक है दोस्तों ये। इसकी अगर मैं प्रोज की बात करूं तो स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी है, मैसिव बैटरी बैकअप है, काफी स्ट्रॉन्ग स्पेसिफिकेशन इसके अंदर आपको मिलती है। अगर आपकी इसकी कॉन्स की अगर मैं बात करूं तो स्ट्रॉन्ग अगर बिल्ड क्वालिटी होने के बाद इसकी जो लुक है वो थोड़ी सी ब्रिक तरीके की आती है, तो थोड़ा लुक मेरे को इसकी इतनी अच्छी नहीं लगी, लेकिन फोन की स्पेसिफिकेशन काफी धमाल है और इसके अंदर एक अच्छी पावर बैटरी बैकअप है, तो लोगों को काफी पसंद आया, काफी ये फोन बिका है, तो इसने भी अपनी जगह बना ली है top 10 के अंदर। तो ये आता है नंबर 9 पे। अगर नंबर 8 की अगर मैं बात करूं तो वो है the best seller of this year, Redmi Note 4। कमाल का ये फोन है, स्नैपड्रैगन की 625 ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ ये मिलता है। 4 GB की रैम और 64 GB की स्टोरेज मिलेगी आपको, जो हाई एंड वेरिएंट है। 5.5 इंच की फुल HD screen मिलेगी। इस फोन के बारे में लगभग आपको सारी बातें पता होंगी। 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, 4100 mAh की अंदर आपको बैटरी मिलती है। बैटरी बहुत अच्छी है, लगभग सारे सेंसर्स के अंदर मिलते हैं। IR blaster भी इसके अंदर मिलता है। कैमरा इसका थोड़ा एवरेज है, बिल्ड क्वालिटी सुपर स्ट्रॉन्ग है। MI के फोन पे अब सबको विश्वास होने लगा है और ये टॉप सेलिंग फोन रहा है 2017 का, तो इसका तो आना बनता ही था। अगर अगर मैं अब बात करूं नंबर 7 की, मोटोरोला G5, जी हाँ, कमाल का ये फ़ोन है। इसकी अगर मैं कैमरा क्वालिटी की बात करूं तो ज़बरदस्त इसकी कैमरा क्वालिटी है। इसके अंदर आपको वही स्नैपड्रैगन का 625 प्रोसेसर मिलेगा, 4 GB की रैम मिलेगी, 64 GB की स्टोरेज मिलेगी, 5.5 इंच की फुल HD screen है, अच्छी डिस्प्ले इसमें आती है। ड्यूल कैमरा आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल प्लस 13 मेगापिक्सल का, f2.2 aperture के साथ। अपार्चर इसका काफ़ी कम है तो इसकी काफ़ी अच्छी आपको पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी। 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है जो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। 3000 mAh की बैटरी है, साथ में आपको 15 वोल्ट का टर्बो चार्जर मिलता है। तो 3000 की बैटरी अगर आपकी थोड़ी बहुत कम भी हो रही है तो इंस्टेंटली आप उसको चार्ज कर सकते हैं। तो ये फ़ोन आपको काफ़ी सपोर्ट करेगा क्विक चार्जिंग के अंदर। अगर मैं बात करता हूँ इसकी प्रोज की तो कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, मोटोरोला का ब्रांड है, आप इसके लिए भी जा सकते हैं। दोस्तों नंबर 7 की अगर बात करूँ तो नंबर 7 पे एक ऐसा फ़ोन है जो 2017 में नहीं आया है, 2017 से पहले आया था, लेकिन फिर भी उसने इतनी सेल करी है कि अब वो इस चीज़ में डिजर्व करता था 2017 में 7वें नंबर पे आने के लिए, और ये है आईफोन 7। जी हाँ, आईफोन 8 भी आया, 8 प्लस भी आया, 10 भी आया, लेकिन उसके बाद भी 7 ने अपनी जगह इस साल भी बरकरार रखी है और नंबर 7 पे है आईफोन 7। इसकी कॉन्फ़िगरेशन की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर आपको मिलेगा एप्पल का अपना प्रोसेसर जो कि iOS 11 के साथ आता है। 4.7 इंच की इसके अंदर आपको स्क्रीन मिलती है, 12 मेगापिक्सल का इसके अंदर आपको रियर कैमरा मिलेगा जो 1.8 अपर्चर के साथ है। अच्छी खासी वो पिक्चर्स ले लेता है। 2 GB की रैम मिलेगी इसके अंदर, 1960 की आपको mAh की बैटरी मिलने वाली है इसके अंदर, और 3D touch है। बाकी एप्पल वालों को एप्पल ही चाहिए होता है, इसके अलावा तो क्या बताएं। 40 से 45 हज़ार के बीच में आपको ये बहुत सारी वेबसाइट्स के अंदर मिल जाएगा। अमेजोन पे शायद अभी 42,000 रुपये का रेट है, तो आप इसके लिए भी जा सकते हैं। नंबर 6 की अगर बात करूँ तो उस पर आते हैं ओप्पो और वीवो। फोन्स के अंदर कोई हाई कॉन्फ़िगरेशन आपको नहीं मिलेगी, एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको मिल जाती है। कैमरा सेंटर के फ़ोन होते हैं, लगभग सेल्फी सेंटर का आप मान सकते हैं। इसकी कैमरा क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी होती है, सॉफ्टवेयर भी ये अच्छी तरीके से अपग्रेड करते हैं कैमरा के लिए। तो इसको नंबर 6 पे लाया है ऑफलाइन मार्केट की वजह से। ऑफलाइन मार्केट में काफ़ी अच्छी इसकी सेल होती है। अब जो है सो है दोस्तों, ओप्पो और वीवो कंबाइंड है नंबर 6 के ऊपर। नंबर 5 के आपको मिलता है एक धमाकेदार फ़ोन सैमसंग का नोट 8। क्या गजब का ये फ़ोन है। अगर मैं एंड्रॉयड की परफॉर्मेंस की बात करूं, एंड्रॉयड की अगर एक्सपीरियंस की बात करूं तो इस फ़ोन में आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। इसके अंदर आपको मिलेगा एक्सिनोस का प्रोसेसर या फिर आप स्नैपड्रैगन 835 का प्रोसेसर, 10 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे आपको चलता है। ऑक्टा कोर का आपको माली का GPU मिलेगा, G71 का, 6 GB की रैम, 64 GB की आपको स्टोरेज मिल जाएगी, या फिर 8 GB RAM और 12 मेगापिक्सल का इसके अंदर आपको ड्यूल कैमरा मिलता है, दोनों के अंदर OIS है, यानी कि ऑप्टिमाइजेशन <clears throat> यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजर इसके अंदर आपको मिलेगा। ऑटो फोकस है, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा, 6.3 की क्वाड HD screen आपको मिलेगी, इसके अंदर 1440 × 2960 का रेजोल्यूशन मिलने वाला है, 521 पिक्सल पर इंच, यानी कि बहुत अच्छी आपको पिक्चर क्वालिटी इसके अंदर मिलने वाली है। और सैमसंग की स्क्रीन वाकई में बहुत गजब की है, क्योंकि मैं भी इसको यूज़ करता हूँ तो मुझे परफॉर्मेंस बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस मेरे को इसके अंदर मिलती है, चाहे वो सैमसंग का S7 Edge हो, S8 Plus हो या नोट हो। तो पिक्चर क्वालिटी तो डेफिनेटली सैमसंग की बहुत ही बेटर है। 3300 mAh की इसके अंदर आपको बैटरी मिलने वाली है। अगर बात करूं तो इसका वेट है 195 GSM का। और क्यों मैंने इसको 5वें नंबर पर रखा है दोस्तों, इसके पीछे एक रीज़न है। मैंने सैमसंग नोट 8 को जब यूज़ करा तो कॉर्नर इसकी काफ़ी, अगर आप इसको हैंडल करें तो काफ़ी चुभते हैं आपको, क्योंकि थोड़ा सा कर्व नहीं है। और दूसरी बात जो है वो अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करूँ, थोड़ी सी अनएक्सपेक्टेड जगह पे है जहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट आपको यूज़ करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। और दूसरी जो S Pen की अगर बात करूँ तो S Pen मुझे नहीं लगता कि इंडिया के अंदर लोग इतने ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो जो लोग यूज़ करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा फीचर हो सकता है। बट नोट 8 इतना नहीं बिका जितना कि S8 बिका, इस वजह से लगभग 98% कॉन्फ़िगरेशन सेम होने के बावजूद ये है 5वें नंबर पे। और अगर मैं बात करता हूँ चौथे नंबर की, तो चौथे नंबर पे आपको मिलता है गूगल पिक्सल 2। अगर आपको एंड्रॉयड का एक उम्दा एक्सपीरियंस चाहिए, एंड्रॉयड का अगर आपको सच्चा एक्सपीरियंस चाहिए, तो गूगल पिक्सल 2 एक जेन्युइनली बहुत अच्छा फ़ोन है। इसका सॉफ्टवेयर को इस तरीके से इंटीग्रेट किया गया है, स्टॉक एंड्रॉयड का आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है इसके अंदर दोस्तों। कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही कमाल की है, 845 आपको स्नैपड्रैगन मिलने वाला है, 64 बिट का आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, आपको 4 GB की रैम मिलेगी, 64 GB की स्टोरेज मिलेगी, 6 इंचेस की क्वाड HD screen मिलने वाली है, 12.2 मेगापिक्सल का इसके अंदर रियर कैमरा है। और जो रियर कैमरा है वो कमाल का है। अगर आप मान लीजिए इस साल के अंदर जितने भी फ़ोन लॉन्च हुए हैं उसमें सबसे उम्दा कैमरा जो है गूगल पिक्सल 2 का आता है। फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो 8 मेगापिक्सल का है, 3250 mAh के अंदर आपको बैटरी मिलने वाली है और USB-C support है, तो काफ़ी तेज़ी से इसके अंदर डाटा ट्रांसफर हो सकता है। इसके अगर मैं कॉन्स की बात करूँ तो इसके अंदर आपको सिर्फ सिंगल सिम मिलती है। आज के ज़माने में सिंगल सिम दोस्तों बड़ी कमाल की बात है। बाकी गूगल की अनलिमिटेड स्टोरेज मिलेगी तो इसकी प्रोज में भी काउंट हो सकता है, वाटर रेजिस्टेंट है और ओरियो आपको 8.1 मिलेगा इसके अंदर। प्राइस है इसका 73,000 रुपये और ये इसका सबसे बड़ा कॉन्स है दोस्तों, क्योंकि अगर मैं बात करूँ 73,000 रुपये में गूगल का फ़ोन अगर आपको लेना है तो शायद बहुत सारे लोग इसको स्किप ऑफ कर जाते हैं, उस टाइम पे नहीं लेते हैं। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। इससे अगला फ़ोन काफ़ी दमदार है। अगर बात करता हूँ तीसरे नंबर की, मेरा पर्सनल फेवरेट काफ़ी अच्छा फ़ोन है OnePlus 5T। क्या गजब के इन्होंने ये OnePlus जो है किसी टाइम पे फ्लैगशिप किलर होता था, जब वो लगभग जितने फ़ोन लॉन्च होते थे उसके हाफ प्राइस में वो अपना बहुत ही बढ़िया फ़ोन लॉन्च करता था। लेकिन अब ये फ्लैगशिप किलर से निकल के अब फ्लैगशिप फ़ोन बन गया है, क्योंकि अब इसकी रेंज भी लगभग 40,000 के अराउंड जाती है। तो 32,000 और 38,000 के दो मॉडल लॉन्च हुए थे। हम बात करते हैं 38,000 वाले मॉडल की, जिसके अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 835 प्रोसेसर, इसके अंदर आपको मिलेगी 6.01 इंच की AMOLED की स्क्रीन जिसमें 401 का PPI होता है। GPU भी एड्रेनो का 540 मिलेगा। 6 GB और 8 GB के दो वेरिएंट इसके अंदर आते हैं, 64 GB और 128 GB के साथ। 6 GB वाला 32,000 रुपये और 8 GB वाला आपको मिल जाएगा करीब 38,000 रुपये का। रियर कैमरा जो है कमाल का रियर कैमरा है, 1.7 के अपार्चर के साथ, 16 मेगापिक्सल प्लस 20 मेगापिक्सल का ड्यूल LED flash के साथ, और 16 मेगापिक्सल का आपको 2.0 अपार्चर के साथ फ्रंट कैमरा मिलने वाला है। 3300 mAh के अंदर आपको बैटरी मिलेगी। 7.1.1 इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का मिलेगा <clears throat> operating system, जो कि इनका कहना है कि बहुत जल्दी अपग्रेड कर देंगे, शायद जनवरी में इनका अपग्रेड इसको मिल जाएगा। इसके अंदर आपको ऑक्सीजन बेस आपको ऑपरेटिंग सिस्टम मिलने वाला है और उम्मीद करते हैं काफ़ी लोगों को पसंद आ रहा है अभी भी, और शायद इस सेल 2018 में और भी काफ़ी बढ़ने वाली है। अब तो ये फ्लैश सेल में आ रहा है तो बहुत जल्दी से क्विक खत्म हो जाता है। उम्मीद करता हूँ नेक्स्ट फ्लैश सेल के अंदर ये मेरे को भी मिलेगा और मैं इसका आपको पूरी तरीके से इन डेप्थ रिव्यू दे पाऊंगा। दोस्तों नंबर 2 की अगर बात करूँ तो उस पर आता है iPhone 10। इसका रिव्यू मैंने भी दिया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो मैं ऊपर लिंक दे रहा हूँ, आप उसमें जाकर भी देख सकते हैं। कमाल का ये फोन है। इसका इंटरफेस इतना यूजर फ्रेंडली नहीं लगता है, थोड़ा थोड़ा लोगों को कंफर्टेबल होने में टाइम लगेगा। जैसे पहली बार अभी iPhone 1 आया था तो उसके अंदर भी लोगों को जरा टाइम लगा था, तो शायद इसी तरीके से iPhone 10 में भी थोड़ा टाइम लगने वाला है। और स्पेसिफिकेशन की अगर बात करूँ दोस्तों तो इसके अंदर आपको मिलते हैं 5.8 इंच की सुपर AMOLED display, 3 GB की रैम, 64 GB और 128 GB की दो इसके अंदर आपको वेरिएंट मिलते हैं। <clears throat> 12 megapixel का इसके अंदर आपको मिलेगा ड्यूल कैमरा, जिसकी मैंने पिक्चर क्वालिटी भी शेयर करी हुई है, आप ऊपर रिव्यू में देख लीजिएगा। 7 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिलने वाला है। एप्पल का हेक्सा कोर का आपको प्रोसेसर इसके अंदर मिलेगा, A1 bionic chip का। बायोनिक चिप इसलिए बोला जाता है दोस्तों क्योंकि इसके अंदर फेस ID जो है वो बायोनिक चिप के थ्रू काम करती है। 2716 mAh की इसके अंदर आपको बैटरी मिलने वाली है। बाकी गूगल ज़्यादा इसके बारे में डिटेल में तो बताता नहीं है, लेकिन ऐसा बोला जाता है कि एप्पल 7 से इसकी 2 घंटे ज़्यादा बैटरी बैकअप मिलता है। अब एप्पल का फ़ोन है, नाम से बिक जाता है। उम्मीद करता हूँ कि नंबर 2 से बहुत जल्दी नंबर 1 पे ही पहुंच जाएगा 2018 के अंदर। लेकिन अब बात करते हैं नंबर 1 की, और नंबर 1 पोजीशन जो है वो अब की बारी बनाई है सैमसंग S8 ने। This is the best Android phone that is available in the country right now, because S8 मैं यूज कर रहा हूं और क्या कमाल का मेरे को इसके अंदर एक्सपीरियंस मिलता है। इसके अंदर आपको मिलता है इन्फिनिटी डिस्प्ले, लगभग 84% जो है वो डिस्प्ले ने बॉडी के अंदर जगह ली हुई है। 4 GB और 6 GB की दो वेरिएंट मिलते हैं इसके अंदर आपको, 64 GB और 128 GB storage के साथ। 6.2 इंच की QHD आपको क्वाड HD आपको डिस्प्ले मिलता है। 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। 3500 mAh के अंदर आपको बैटरी मिलती है। एक्सिनोस का 8895 प्रोसेसर मिलेगा अगर आप इंडिया में यूज कर रहे हैं, नहीं तो अदरवाइज आपको स्नैपड्रैगन का 835 प्रोसेसर मिलेगा। बहुत ही कमाल का ये फ़ोन है दोस्तों, इसके लिए मेरे पास कोई कॉन्स नहीं है, मैं इस फ़ोन से फुली सेटिस्फाइड हूँ। अगर आपका बजट जाता है लगभग 60,000 से ऊपर तो आप इस फ़ोन के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं, क्योंकि जब भी इस फ़ोन को आप किसी और फ़ोन के साथ साथ में रखेंगे तो इसकी डिस्प्ले जो इतनी कमाल की है वो तुरंत एज ले जाती है औरों से। ये थे इस साल के top 10 फ़ोन। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और शेयर कर दीजिए, अदरवाइज चैनल को Subscribe कीजिए दोस्तों। मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।